आइए हम प्रार्थना करें। मेरे मुंह के बोल और हमारे हृदय का सोच तेरे सामने ग्रहण योग्य हो। हे यहोवा परमेश्वर, हमारी चट्टान, हमारा उद्धार करने वाले, आमीन। आज से हम लोग अपना एडवेंट एडवेंट सीजन में प्रवेश कर रहे हैं और आज से हम लोगों की तैयारियां भी शुरू हो जाएंगी और आज के बाद से कि हम लोग क्रिसमस आ रहा है और हम लोग उसके लिए तैयारी करें। और आज जब हम इस समय में हैं और आज की जो थीम है वो है धीरज और आशा से मसीह की प्रतीक्षा करना। तो एडवेंट जिसको हम हिंदी में आगमन कहते हैं और हम प्रभु यीशु मसीह के दोबारा आने की तैयारी इस समय में हम करते हैं। ये जो समय हमारे लिए दिया जाता है, जो चार संडे क्रिसमस से पहले होते हैं, जो हम एडवेंट कहते हैं या आगमन, तो उसमें हमें परमेश्वर हम तैयारी करते हैं कि किस प्रभु यीशु मसीह जब 25 तारीख को हम क्रिसमस बनाएं तो वो सचमुच में हमारे जीवन में जन्म ले, हमारे जीवन में फिर से एक नया तरीके से हम और उसकी नज़दीकी में जाएं और यीशु मसीह का जन्म हमारे जीवन में हो। और आज का जो पैसेज भी है हमारा सुसमाचार में, वो वहाँ पे हम देखते हैं कि यीशु मसीह वहाँ पे अपने चेलों से स्वर्गीय धन के बारे में बात कर रहे हैं, उनको चेतावनी दे रहे हैं कि जागते रहो। तो वो वही चीज़ आज हमारे लिए कैसे लागू होती है, हम इसमें थोड़ी देर विचार करेंगे। जब हम वचन में देखते हैं और बाइबल को हम देखते हैं तो वहाँ पे हमें कई बार ऐसे पैसेज है जो हमें लगता है कि हम दो अलग-अलग दुनिया में रह रहे हैं। इस दुनिया में तो हम रह रहे हैं, लेकिन हम हमें जो दूस आने वाले समय है, आने वाली दुनिया है, उसके लिए भी हमें अपने आप को तैयार करना है या हमें उसके बारे में सोचना है। क्योंकि अगर हम देखें यूहन्ना पंद्रह उन्नीस, जब यीशु मसीह प्रभु भोज अपने चेलों के साथ उन्होंने लिया था अंतिम भोज, तो वहाँ पे वो कहते हैं, यदि तुम संसार के होते तो संसार अपनी प्रीति, संसार से अपनों से प्रीति रखता, परंतु इस कारण कि तुम संसार के नहीं वरन मैंने तुम्हें संसार में से चुन लिया है, इसलिए संसार तुमसे बैर रखता है। यहाँ पे यीशु मसीह कह रहे हैं कि तुम संसार के नहीं हो क्योंकि मैंने तुम्हें चुन लिया है। दूस-, और दूसरी तरफ हम देखते हैं पौलुस फिलिपियों में कहता है, फिलिपियों तीन बीस में, हमारा स्वदेश स्वर्ग पर है। तो जो हमारा जो देश है, स्वदेश है, वो स्वर्ग में है। रोमियो बारह दो में वो कहता है, इस संसार के सदृश ना बनो। और फिर हम पहला यूहन्ना दो पंद्रह में देखते हैं, वहाँ लिखा है, तुम ना तो संसार से और ना संसार में की वस्तुओं से प्रेम रखो, यदि कोई संसार से प्रेम रखता है तो उसमें पिता का प्रेम नहीं।
तो ये हम इस दुनिया में रह रहे हैं और हम इस दुनिया में, जब हम इस दुनिया में रहते हैं, लेकिन हम जब वचन में पढ़ते हैं तो हमें वचन में ये बता रहे हैं या हम ये पढ़ते हैं कि हम इस संसार के नहीं हैं, हमें संसार की वस्तुओं से प्रेम नहीं रखना है, हमें संसार के सदृश नहीं बनना है, क्योंकि हमारा जो स्वदेश है वो स्वर्ग में है। तो इन सभी चीज़ों का क्या अर्थ है? अगर कई मसीहों से हम बात करेंगे तो वो लोगों की जो व्याख्या होती है इसके लिए, जो जिसको डिस्क्राइब करते हैं, वो ही कहते हैं कि हमें इस दुनिया के मामलों में, संसारिक चीज़ों में जितना कम हो सके हमें भा-, भागीदारी करें, हमें उनसे पीछे हटने की ज़रूरत है। दुनिया में हमें पार्टिसिपेशन नहीं करें, संसार में के कामों में, संसार की चीज़ों में हमें पार्टिसिपेशन नहीं करना चाहिए। और इसी कारण कई कैथलिक जो, जो हैं और जो ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियंस हैं, कुछ प्रोटेस्टेंट में भी कुछ इस तरह के लोग हैं जो एक संन्यासी के तौर पर अपना जीवन जीते हैं और वो या तो मोनेस्ट्रीज में रहते हैं, समुदाय में, ऐसे समुदायों में रहते हैं जो एकदम अपने आप को संसार से अलग करके रहते हैं। लेकिन हम अगर उनको ध्यान से देखें या अगर हम उनसे ये पूछें, वो फिर भी अब इस तरह से रहने के बावजूद भी वो अपने आप को संसार से अलग नहीं कर पाते हैं, क्योंकि हम उनके सामाजिक तौर पर या आर्थिक दृष्टिकोण से अगर हम देखें तो उनको संसार के चीज़ों में उन्हें इन्वॉल्व होना पड़ता है या उन मुद्दों का सामना करना पड़ता है जो, जो, जो हम लोग जो एक नॉर्मल जीवन जीते हैं हम लोग करते हैं। और हम ये कह सकते हैं कि हम, हम पूरी तरह से संसार से या दुनिया से अपना पीछा नहीं छुड़ा सकते या इस संसार में रहते हुए हम संसार से अपने आप को काट नहीं सकते हैं या अपने आप को अलग नहीं कर सकते हैं। तो इसका क्या मतलब है, क्या हम हार मान लें? लेकिन अगर हम पहला पतरस और उसकी दो और ग्यारह, ग्यारह, दो बाब की ग्यारह बारह आयत में पढ़े तो वहाँ पतरस कहता है, हे प्रियो, मैं तुमसे विनती करता हूँ कि तुम अपने आप को परदेशी और यात्री जानकर उस संसारिक अभिलाषाओं से जो आत्मा से युद्ध करती हैं बचे रहो। अन्य जातियों में तुम्हारा चाल चलन भला हो, इसलिए कि जिन जिन बातों में वह तुम्हें कुकर्मी जानकर बदनाम करते हैं, वह तुम्हारे भले कामों को देखकर उन्हीं के कारण कृपा दृष्टि के दिन परमेश्वर की महिमा करें। तो पतरस यहाँ साफ साफ हमें बता रहा है या हमें इससे कहता है कि हमें जब हम इस संसार में रहते हैं तो हम ऐसे रहें जैसे हम यहाँ पे परदेशी हैं या यात्री हैं। जैसे कोई परदेशी किसी दूसरे देश में जाता है या कोई यात्री जाता है तो वो उस जगह में जाकर भी वो उन चीज़, वहाँ की चीज़ों में इतना इन्वॉल्व नहीं होता है, वो अपनी जो आइडेंटिटी है वो बना के रखता है और अगर वहाँ पे कोई उसको टेम्पटेशन आती है तो वो उससे बचने की कोशिश करता है या उन, उन वहाँ की जो परंपराएं हैं उनसे वो अपने आप को बचाता है। तो इसी तरह से हम भी जब इस संसार में रहते हैं तो हमें भी संसारिक अभिलाषाओं से हमें युद्ध करना है, संसारिक अभिलाषाओं का सामना करना है और हमें उन, उनसे बचे रहना है। तो हम इस संसार में रहते हुए भी अपने आप को बचा कर रख सकते हैं, अपने आप को संभाल कर रख सकते हैं और जैसा मसीह हमसे चाहता है हम वैसा ही चीज़ें कर सकते हैं। और हमारे दिन प्रतिदिन के कामों में कैसे कार्य करता है, और आज वही चीज़ जो हमें पैसेज अभी हमारे सामने सुसमाचार में से पढ़ा गया है, लूका उसका बारह बाब और उसकी बत्तीस से चालीस आयत तक, उसमें हम, हमें यीशु मसीह यही चीज़ हमें वो बता रहा है। हम इस पैसेज को तीन सेक्शन में बांट सकते हैं। पहला सेक्शन बत्तीस से चौंतीस, जिसमें हम देखते हैं हमें जो, जो सेक्शन में हमें यीशु मसीह कह रहे हैं हमें निडर रहना है, हमें डरना नहीं है। और अगर हम बत्तीसवीं आयत में पढ़े तो वहाँ लिखा है, हे छोटे झुंड मत डर, क्योंकि तुम्हारे पिता को ये भाया है कि तुम, तुम्हें राज्य दे। तो हमें डरने की ज़रूरत नहीं। सबसे पहली चीज़ यीशु मसीह हमसे कह रहे हैं कि हमें डरने की ज़रूरत नहीं है। जो उसके पीछे उसके चलते हैं, जो उसके फॉलोअर हैं, जो मसीही हैं, उनसे वो कहता है डरो मत या मत डर। और उस, क्योंकि अगर हम यहाँ पे जो यीशु मसीह बात कह रहे हैं, अगर हम इसके कॉन्टेक्स्ट में जाएं, इसके संदर्भ में जाएं और हम पीछे देखें तो पिछले कुछ जो समय था चेलों के लिए, कुछ ऐसा ही समय था जब वो उनको, अ, उनके मन में बहुत डर बैठने लग गया था, क्योंकि यीशु मसीह कम से कम दो बार उससे पहले अपने मारे जाने की चेतावनी वो दे चुके थे। वो बता चुके थे कि उनको अस-, अस्वीकार किया जाएगा, उनको सताया जाएगा और जो ध-, धर्म, धर्म, धार्मिक अधिकारी हैं, जो शास्त्री हैं, फरीसी हैं, वो उन, उसके हाथों वो पीड़ित होगा और वो उसको क्रूस पर चढ़ाकर उसको मार डालेंगे। और उसके साथ साथ यीशु मसीह जो जब उनसे जो उन बात उसके बाद जो उनसे बातें कर रहा था या जो चीज़ें उनको बता रहा था, वो भी कुछ इस तरह से थी कि जो उनको उनके मन में डर बिठाती जा रही थी, क्योंकि वो उस दुष्ट पीढ़ी के बारे में प-, बात कर रहा था जो पश्चाताप नहीं कर रही थी। वह उन लोगों के बारे में बोल रहा था जो भविष्यवक्ताओं को जिन्होंने मार डाला और उनकी कब्रें खड़ी करी। तो ये सारी चीज़ें कह रहा था और वो कह रहा था कि जिनके पास शरीर नष्ट करने की शक्ति है उनके पास आत्मा श-, नष्ट करने की शक्ति नहीं है। तो ये सारी बातें वो अपने चेलों के सामने कर रहा था। तो इसमें ऐसी बातों से लाजमी बात है कि चेलों के मन में ये डर बैठने लग गया था कि, अ, ये यीशु मसीह कैसी बात कर रहे हैं, कि वो सबसे जो डरा, उनको डराने वाली बात यही थी कि यीशु मसीह अपने को मार डालने की बात कर रहे थे कि मेरे को मार दिया जाएगा, सलीब पर चढ़ाया जाएगा। और जो उनका जो, जो वो सोचते थे कि यीशु मसीह जैसे, अ, राज्य की बात करता है तो वो अपने राज्य में आएगा और हम उसके दाएँ और बाएँ बैठेंगे, हम उसकी मेन लोग होंगे। लेकिन अब यीशु मसीह जब अपने को अपने मरने की बात करने लग गया तो उनके मन में लाजमी बात है डर बैठने लग गया था। और जो उनके मन में जो डर था, एक तो वो क्रूस का डर था जो उनके ऊपर छाया के समान उनके ऊपर आ रहा था, और दूसरी तरफ ये था कि जो रोमी सरकार है उनकी निगाहें भी उनके ऊपर थी, उस रोमी सरकार का भी उनके ऊपर डर था, क्योंकि जो शास्त्री और फरीसी थे जो रोमी सरकार के लिए काम करते थे वो उनके ऊपर निगाहें लगाए हुए बैठे थे कि किस प्रकार से इनको पकड़ा जाए और इनको ख़त्म किया जाए। तो जो हालात उनके थे उस समय, ऑलमोस्ट वह हमारे हालात वैसे तो नहीं है, लेकिन हम भी आज के समय में देखें तो हम भी अपना जीवन है जो डर के साए में बिता रहे हैं। सबसे बड़ा डर तो आज के समय में हम देखें तो यही है कोरोना का डर, जिसकी वजह से डेढ़ दो साल के करीब हमारे कलीसियाएँ बंद रहीं, चर्च बंद रहे, और अब हम चर्च को खो-, आज से खोलने जा रहे हैं। इतना समय लेकिन चर्च हमारा बंद रहा, यही एक डर था कि कहीं ये बीमारी की वजह से हम लोग डरे हुए थे। उस बीमारी के बाद अब जो डर और हैं वो है कि हमारे आर्थिक रूप से हमारे देश में जो प्रॉब्लम्स आ गई हैं, लोगों की नौकरियां जाने का डर है, लोगों को तनख्वाह कम होने का डर है, लोगों को आगे का अपने भविष्य को लेकर लोग डरे हुए हैं, अपने बच्चों के भविष्य को लेकर लोग डरे हुए हैं। तो आज का जो डर है वो अलग प्रकार का डर है, लेकिन आज भी हम डर के साए में जी रहे हैं, हमें डर लगता है। और उसी संदर्भ में यीशु मसीह आज हमसे कहता है, हे छोटे झुंड मत डर या मत डरो। तो यहाँ पे जब यीशु मसीह ये कहता है और यीशु मसीह जो, अ, जिन लोगों से कह रहा है, अगर हम उनको देखें तो अगर वो छोटे झुंड कहता है तो लेकिन वो जो लोग थे, जो चेले थे या जो हम लोग हैं, हम बड़े परिपक्व लोग हैं, बड़े लोग हैं, एडल्ट हैं, और लेकिन यीशु मसीह हमें एक मेमनों के समान हमें संबोधित कर रहा है और बोलता है छोटे झुंड के, हे छोटे झुंड मत डर। हमें एक झुंड की तरह वो हमें, हमें अपने बच्चों की तरह वो हमें यहाँ पे, अ, संबर-, हमें संबोधित कर रहा है। और साथ ही हम ये देखते हैं कि जो परमेश्वर की जो सुरक्षा है वो चाहे हमारे जीवन में कितनी भी प्रॉब्लम्स आए, कितनी भी हमें तकलीफ़ें आए, हमारे लोग खिलाफ हो जाए, लेकिन जो परमेश्वर का अनुग्रह है वो अपने लोगों के साथ हमेशा बना रहता है, अपने लोगों के लिए वो हमेशा उनको, अ, बचा के रखता है। और यही कारण है कि यीशु मसीह जो है अच्छा चरवाहा है, जो अपनी झुंड का ख्याल रखता है। तो इन अनिश्चितताओं में जब हम होते हैं और हमें चिंता होती है कि हमारा आगे समय क्या होगा, हमारा भविष्य क्या होगा या हमारे जीवन में आगे क्या होगा, उस समय अगर हम देखें और यीशु मसीह पे विश्वास करें तो वो हमसे कहता है कि हमें डरने की ज़रूरत नहीं है, हमें चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो हमारे से प्रेम करता है। उसने जब हमारे लिए अपनी जान दे दी तो वो हमें इन परेशानियों से, इन तकलीफ़ों से वो हमें क्यों नहीं निकालेगा। तो यहाँ पे जब हम यीशु मसीह पे विश्वास करते हैं और जिस प्रकार से अपने चेलों को भी कहता है कि मेरे पे विश्वास करो, और वो कहता है कि हमें डरने की ज़रूरत नहीं है। हमें, हम डर के मारे यहाँ पे आके अगर हम उसमें देखें इस पैसेज में कि हमें अपनी संपत्ति इकट्ठा करने की ज़रूरत नहीं है। हमें अपने, अब कई लोग हैं आजकल बहुत पैसा जमा कर रहे हैं, लोग कोई सोने में इन्वेस्ट कर रहा है कि आगे पता नहीं क्या होगा, कि किस तरह का समय आए, तो लोग चाह रहे हैं कि अपने आप को सुरक्षित कर सकें। लेकिन यीशु मसीह हमें कहता है हमें डरने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि वो हमारा प्रभु है। फिर दूसरे सेक्शन में हम जो देखते हैं 35 से 38 आयत में, वहाँ पे वो कहता है कि हमें विश्वास योग्य बने रहना है। तो जब हम दूसरे सेक्शन में जाते हैं तो वहाँ पे यीशु मसीह जो एक चित्र हमारे सामने पेश कर रहा है वो ये है कि एक जो स्वामी है, एक जो मालिक है, वो बाहर गया हुआ है और जो उसके जो नौकर हैं विवाह में गया है और जो उसके जो सर्वेंट है, जो उसके सेवक हैं, वो उसका इंतज़ार कर रहे हैं, वो उसकी उसकी राह देख रहे हैं कि वो किसी भी घड़ी आ सकता है। और अगर हम आज के अपनी जी अपने जो हमारे सोसाइटी में या हमारे समाज में जो शादियाँ होती हैं वो आजकल एक ही दिन का लोगों के लिए इवेंट होता है ज़्यादातर, और एक ही दिन में शादी हो जाती है और लोग अपने अपने घरों को चले जाते हैं। बहुत अगर नज़दीकी रिश्तेदार हैं वो आके एक दो दिन पहले आ जाते हैं या एक दो दिन बाद तक रुकते हैं, और ज़्यादा आजकल लोग एक दूसरे के घरों में नहीं रुकते हैं, शा-, स्पेशली शादी के समय में। लेकिन अगर हम उस समय की बात करें यीशु मसीह के टाइम की, तो वहाँ पे जो शादियाँ होती थी वो एक बहुत बड़ा आयोजन होता था, बहुत उसमें अलग-अलग तरीके के जो रस्में होती थी, और वो जो शादियाँ होती थी वो हफ-, एक हफ्ते या उससे भी ज़्यादा वो चला करती थी। और अगर वो कहीं दूर है तो आने जाने का भी उसमें टाइम इंक्लूड होता था। और उस समय जब हम जानते हैं कि ट्रांसपोर्टेशन नहीं था, कारें बसें नहीं थी, तो लोग या तो बैलगाड़ी से या घोड़ा घोड़े वगैरह से ट्रैवल करते थे, तो वो उस और ज़्यादा उसमें वो समय ऐड हो जाता था क्योंकि उनको आने जाने में भी टाइम लगता था। तो यहाँ पे जब यीशु मसीह इस बात के इस बारे में बता रहे हैं तो उनका मतलब ये है कि, कि जिस तरह प्रकार से जो घर का स्वामी जब नहीं होता तो जो उसके सेवक होते हैं वो उसकी राह जो राह देखते हैं। और अगर वो जब उसने पतरस ने यीशु मसीह से इस पैरेबल का मतलब पूछा तो हम लूका 12:45 में देखते हैं, तो वहाँ उसने यीशु मसीह ने उसको मतलब बताया, परंतु यदि वह दास सोचने लगे कि मेरा स्वामी मेरे स्वामी आने में देर कर रहा है, और दास और दासियों को मारने पीटने लगे और खाने पीने और पियक्कड़ होने लगे, तो उस दास का स्वामी ऐसे दिन जब वह उसकी बाट जोता न रहे और ऐसी घड़ी जिसे वह ना जानता हो आएगा और उसे भारी दंड देकर उसका भाग अविश्वासियों के साथ ठहराएगा। तो यीशु मसीह यही बताना चाह रहे हैं कि हमें अप-, हमें जो चेलों को और हमें ये यीशु मसीह के लिए हमें वफादार रहना है। अभी जब यीशु मसीह नहीं है और यीशु मसीह ने जो पैरेबल बोला है, जो ये दृष्टांत बताया है, वो अपने स्वर्गारोहण से लेकर वापस आने तक का जो समय है, उस समय के लिए वो कहता है कि हमें विश्वास योग्य रहना है, हमें फेथफुल रहना है उस समय में। जिस प्रकार से जो सेवक हैं और जिस जो, जो उनका मालिक नहीं है और वो उसका बाट जोते हैं, उसी तरह से हमें भी यीशु मसीह का इंतज़ार करना है, हमें उसके, उसका, उसके बाद उसको हमें वापस आने का इंतज़ार करना है। तो हमारे ये, अ, जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि हम, अ, किसी शक्ति में या किसी अपने आप में ये ना सोचे कि हम अब यीशु मसीह तो पता नहीं कब आएँगे, अब हम ही हैं जो हैं, और हम अपने अनुसार अपनी, अपने जीवन को जीने लग जाएँ और ये भूल जाएँ कि यीशु मसीह आएगा। जिस प्रकार से अगर वो सेवक है और वो नहीं अपने मालिक का नहीं इंतज़ार करते तो मालिक को किसी भी समय आएगा जिसको वो नहीं जानते और आके उनको दंड देगा। उसी तरह से यीशु मसीह भी हमें तैयार रहने के लिए कह रहे हैं, हम हमारे को ये चेतावनी दे रहे हैं कि क्योंकि उसका समय कोई नहीं जानता कि यीशु मसीह दोबारा कब आएगा, तो हमें हर समय तैयार रहना है, हर समय अपने आप को तैयार रखना है। उन जो दस कुमारियों का दृष्टांत है कि वो पांच जो थी वो अपने तेल डाल के एकदम रेडी थी, एक्स्ट्रा भी था, उसी तरह से हमें भी तैयार रहना है ताकि जब यीशु मसीह आए तो हम इधर उधर ना भागते फिरे, हम ये ना सोचते फिरे कि कोई हमारे लिए दुआ कर दे, कोई हमारे लिए हम बाइबल में से पढ़ना शुरू कर दे, या जब बाइबल के बारे में जो इंस्ट्रक्शंस हैं वो हम फॉलो करें, तो उस समय हमारे लिए ये सब करना बेकार होगा। लेकिन इसीलिए यीशु मसीह कहते हैं कि हमें उस घड़ी के लिए तैयार रहना है कि जब घर का स्वामी वापस आएगा, और जब यीशु मसीह वापस आएगा हमें उसके लिए तैयार रहना है। और हम उसके लिए तैयार हम जब ही रह सकते हैं जब हम अपना जीवन जो है उसके विश्वास में होकर, विश्वास योग्य होकर उसकी हम उसको बिताएँगे। जब हम जो हमारे, हमारे को जो इंस्ट्रक्शंस हैं यीशु मसीह की, जो हमें बाइबल में मिलती हैं, जो हम अपने बचपन से हम सीखते आ रहे हैं कि किस तरह से विश्वास योग्य रहना है, किस तरह से वचन में आगे बढ़ना है, किस तरह से विश्वास में आगे बढ़ना है, उन चीज़ों को जब हम फॉलो करते रहेंगे तो हमारा जो जीवन है वो हम हमारे जीवन में जो है वो तैयारी रहेगी। और जिस भी टाइम यीशु मसीह आएँगे तो वो हमें, अ, हम, हमारे को जागता हुआ पाएँगे, हमारे को तैयार पाएँगे। फिर दूसरी चीज़ हम तीसरी चीज़ हम इसमें देखते हैं जो उनतालीस से चालीस आयत में कि हमें ध्यान केंद्रित रहना है, अपना जो हमारा ध्यान है वो मसीह के तरफ ही लगा के रखना है, हमें फोकस्ड रहना है, क्योंकि हम, हम एक तो हम उस डरे नहीं, दूसरी चीज़ है कि हम, अ, विश्वास में बने रहें, और तीसरी चीज़ है कि हम अपना ध्यान जो है वो मसीह पर लगाए रखें। तो आखिरी की जो आ-, दो आयतें हैं वहाँ पे यीशु मसीह जो बात करता है वो उस व्यक्ति, उस च-, उसके लिए बात करता है कि परंतु तुम ये जान रखो कि यदि घर का स्वामी जानता है कि चोर किस घड़ी आएगा तो वो जागता रहेगा और अपने घर में सेंध न लगने देगा। तुम भी तैयार रहो, क्योंकि जिस घड़ी तुम सोचते भी नहीं उस घड़ी मनुष्य का पुत्र आ जाएगा। तो जिस तरह से एक घर का मालिक है वो चोरों के लिए तैयार रहता है, ये जानता है कि चोर कभी भी आ सकते हैं, तो वो इस बात के लिए हमेशा तैयार रहता है और वो इस चीज़ के सारी सुरक्षा करता है, उस सारे जो मेजरमेंट हैं वो लेता है कि मुझे किस तरह से अपने घर को, अपने आप को सुरक्षित रखना है। उसी तरह से हम लोगों को भी अपने आप को शैतान के जो वार है, शैतान की जो टेम्पटेशंस हैं, शैतान जो हमें परमेश्वर से दूर करना चाहता है, उससे हमें अपने आप को बचा के रखना है, हमें उससे अपने आप को अपने आप को उससे दूर रखना है, क्योंकि जो शैतान है वो हम नहीं चाहता कि हम लोग उस उसके फंदे में पड़े। और अगर हम आज देखें कि आज भी हम लोग जो अलग तरीके की चोरी होती है, आजकल नेट के द्वारा हैकिंग हो जाती है, लोग चोर लोगों के अकाउंट्स खाली कर देते हैं या लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं कि आपकी लॉटरी निकली है, आपको इतना पैसा मिलेगा, उसके बदले आपको थोड़ा पैसा जमा कराना होगा तो आपको इतना पैसा मिलेगा। तो ये अलग तरीके की आज चोरी हो गई है। तो हमें उन सब से भी हमें सावधान रहना है और हमें समय समय पर गवर्नमेंट के द्वारा भी हमें सारे इंस्ट्रक्शंस मिलते रहते हैं, सारी चेतावनियाँ मिलती रहती हैं कि हमें किस प्रकार से ऐसे लोगों से सावधान रहना है। तो इसी प्रकार से जब बाइबल हम पढ़ते हैं तो हमें उस शैतान से बचने की इंस्ट्रक्शंस मिलती हैं, चेतावनियाँ मिलती है कि शैतान किस प्रकार से हमारे ऊपर हमला कर सकता है, किस प्रकार से हमें वर्गला सकता है, किस प्रकार से हमारे ऊपर आजमाइशें ला सकता है, जो हमें परमेश्वर से या उसके प्रेम से या उसकी बातों से हमें दूर कर सकती हैं। तो हमें इसके लिए हमें अपना ध्यान जो है वो वचन में लगा के रखना है, परमेश्वर में लगा के रखना है। और जहाँ हमारा ध्यान भटकता है उसी का फ़ायदा जो है शैतान उठा लेता है। जिस प्रकार से अगर हम अपना अपने ईमेल को या अपने जो बैंक अकाउंट है उन लोगों को दूसरों से साझा करते हैं और हम बेध्यानी में या लालच में आकर इन चीज़ों को लोगों को दूसरों को बता देते हैं और उससे हमें नुकसान उठाना पड़ता है। उसी तरह से हम शैतान भी हमारे ऊपर इसी तरह से वार करता है। वो हमें ऐसे समय पे वार करता है जब हम कमज़ोर हो जाते हैं। कई बार हमारे जीवन में कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जब हम कमज़ोर हो जाते हैं तो वो हमें उसी मौके का फ़ायदा उठाता है और हमें एक लालच देकर या टेम्प्ट आजमाइश में डालकर परमेश्वर से दूर करने की कोशिश करता है। तो हमें यीशु मसीह उसके लिए कहता है कि हमें उससे ध्यान सावधान रहना है, क्योंकि जो मनुष्य का पुत्र है वो किसी भी तुम सोचोगे भी नहीं और वो उस घड़ी, उसी घड़ी मनुष्य का पुत्र आ जाएगा। अगर हम ये सोचे कि यार चलो थोड़े दिन, थोड़े टाइम के लिए शैतान के साथ हम लोग अपना बता लेते हैं, यीशु मसीह के तो आने में भी टाइम है और दो दो हज़ार साल से हम सुन रहे हैं कि यीशु मसीह फिर आएगा, अभी तक नहीं आया, तो हो सकता है अभी अगले दो हज़ार साल या हज़ार साल और ना आए, और हम लोग जैसा चाहे अपना जीवन को हम जी सकते हैं, लेकिन हम लेकिन हम नहीं जानते कि यीशु मसीह कब आ जाएगा, हो सकता है कि वो उसी समय आ जाए। तो जब हम अपने आप को आज के वचन में हम देखते हैं और इससे सीखते हैं कि हमें डरना नहीं है, हमें विश्वास में बना रहना है, और तीसरी चीज़ कि हमें फोकस्ड रहना है, परमेश्वर के प्रति ध्यान केंद्रित रखना है। तो यीशु मसीह हमसे यही चाहता है कि हम लोग अपने जीवन को उसी प्रकार से जिएं जैसा वो चाहता है। और अगर हम इफिसियों तीन बाब और बीस और इक्कीस आयत में पढ़े तो वहाँ लिखा है, अब जो ऐसा सामर्थी है कि हमारी विनती को और समझ से कहीं अधिक काम कर सकता है, उस सामर्थ्य के अनुसार जो हम में कार्य करता है, कलीसिया में और मसीह यीशु में उसकी महिमा पीढ़ी से पीढ़ी और युगानुयुग होती रहती है। तो जो परमेश्वर सामर्थी है और जो हमारी हमारे हमारे मांगने से ज़्यादा, जिसको हम विनती करते हैं, हम दुआ में मांगते हैं, उससे ज़्यादा काम करता है, उससे ज़्यादा हमें सामर्थ्य देता है, तो हमें उसकी सामर्थ्य के अनुसार हमें कार्य करने हैं, उसकी सामर्थ्य के अनुसार हमें अपने जीवन में जीना है। और तो अगर हम ऐसा करते हैं तो हमारी जो कलीसिया में प्रभु यीशु में उसकी महिमा पीढ़ी से पीढ़ी युगानुयुग बनी रहती है। तो हमारी जो हमारे जो मसीह के द्वारा जो हमारे जीवन में काम होंगे वो पीढ़ी से पीढ़ी तक हमारे बने रहेंगे, और हमारे पीढ़ी से पीढ़ी जो हमारे बच्चे होंगे, हमारे आगे के जनरेशन होंगी, उनको भी उस चीज़ से आशीष मिलेगी। और हम जब यीशु मसीह आएगा तो हम उसके लिए अपने आप को तैयार रख सकेंगे। तो हम सब मिलकर परमेश्वर का धन्यवाद करें कि उसने हमें एक फिर से मौका दिया कि इतने मुश्किल समय से गुजर कर कलीसिया आज से हमारे चर्च खुल रहे हैं, हम लोग क्रिसमस के सीज़न में प्रवेश कर गए हैं, हम लोगों को परमेश्वर ने सही सलामती से रखा, संसार में जितनी भी प्रॉब्लम्स आई हमें उससे बचा के रखा, क्योंकि हम उसके विश्वास में बने रहे, उसके पीछे पीछे चले, और आगे भी वो हमारे जीवन से यही चाहता है कि हम इसी तरह से अपना जीवन जिएं। आइए हम प्रार्थना करें। हे सर्वशक्तिमान दयालु परमेश्वर, धन्यवाद करता हूँ आज के वचन के लिए, धन्यवाद करता हूँ परमेश्वर ये आज के इस दिन के लिए परमेश्वर, जब हम सब मिलकर आपकी आराधना करते हैं परमेश्वर, हम सबको अपने अनुग्रह कीजिए, आशीष दीजिए, हम सबको अपनी सामर्थ्य से परिपूर्ण कीजिए परमेश्वर, ताकि परमेश्वर हम आपके ऊपर अपना भरोसा बनाए रखें और हम हमारे जीवन परमेश्वर आपको समर्पित कर सके, आपके विश्वास में आगे बढ़े और परमेश्वर अपने आपके अनुग्रह में होकर अपने जीवन में आगे जाते जाएं। तो परमेश्वर मैं एक बार फिर से धन्यवाद करता हूँ इस समय के लिए, हम सबके लिए धन्यवाद करता हूँ और ये प्रार्थना आपके प्यारे बेटे खुदा यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन।